मेरा नाम अभीशीक जैन है और आप सभी लोग इस वीडियो के थ्रू देखेंगे कि आप यूनिट इंवार्मेंट को कैसे सेट अप कर सकते हैं Eclipse टूल के थ्रूल मैं आपको रिवर्स मैं बता रहा हूं जिससे कि आपको इसको अंडरस्टाइंड करने में बहुत इजी रहे अभी क्या है कि कभी कभी जब हम किसी भी एप्लिकेशन को टेस्ट करते हैं अभी मैं यह समझ रहा हूं कि जो भी इस वीडियो को देख रहा है वह जावा एप्लिकेशन जानता है उसको जे यूनिट का दोड़ा आइडिया है दिन उनको पता है कि जे यूनिट फ्रेमवर् अगर मैं इस जो यह यूनिट का फ्रेंवर्क जो मैंने सेट अप किया था इस टेस्ट जे यूनिट इग्जामपल जो मेरा प्रोजेक्ट है उसके उपर यह मैंने इसको रिमूव कर दिया मैंने इसको जैसे ही रिमूव किया आप देख सकते हैं कि अभी इसका जो फ्रेंवर्क है वो कैसे वोग करता है आप उसके लिए मेरा जे यूनिट इंट्रोडक्शन पार्ट वन इन हिंदी देखिए आप उसमें समझ जाएंगे कि यह इक्सेक्ली मैं क्या कर रहा हूँ अभी आप सिरिफ यह तेखिए कि जे यूनिट का सेट अप आप क्या से कर सकता है मैंने जे यूनिट का प्रेंवर्क जे अ जूट आप किया था उसमें जितना भी मेरा लइब्रेवारी इस था वो मैंने सारा इस बॉलर्र से ल्मृव कर दिया है तो जहां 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 musimy इसежटकेस एक्जिग्यूशन में मैंने मैंने जहां जहां पर भी यह कि delivered classes जो API यूज किये हुए थे वो सारे के सारे मेरे landmark हो जाते हैं और उनको मैं अब execute नहीं कर सकता हूँ जो मैंने अब एक चोटा सा example जो समझते हैं यह जो class to be tested है यह मेरा class था जिसको मेरे को test करना था उसके लिए मैंने test cases को create करने का class बनाया test cases को execute करने का class बनाया इस create test cases creation वाले class में मैंने कुछ J unit की delivered functionality यूज करी similarly मैंने जो test cases execution का था वहां पर भी मैंने कुछ J unit की delivered classes और API यूज किये हुए थे अब नहीं known है Eclipse को इस तरह का आप कई बार जब भी आप initial Eclipse को करते हैं install तो इस तरह का problem आपको होता है जहां पर कि आप J unit test cases तो बना रहते हैं बट आप उसे execute नहीं कर पाते हैं यह cut already setup है बट आप setup अपका properly काम नहीं कर रहा है उस समय भी आप इसको use करके अपने setup को correct कर सकता है मैं यह करता हूँ कि हमें setup देखना है हम right select करेंगे अपना project project में जाएंगे properties पे click करेंगे by default मैं भी यहां पर हूँ हमें इसके बाद java build path को select करना है मैं इसमें हम libraries पर जाएंगे कभी-कभी आप इसके source वाले टैप पर भी हो सकते हैं अगर आप source पर है तो main हमारा destination यहां होगा libraries होगा उसके बाद हमको add library पर click करना है आप by default यहां पर आएंगे connect ड्राइबरी definition पर आप जे यूनिट से write करिये next वटन को click करिये फिर आपको यहां library बर्जन मिलेगा तो उनसा बर्जन आप करना चाहते हैं मैं जावा जे यूनिट 4 को करूंगा क्योंकि मेरा जो वर्जन है Eclipse का वो इसके compatible है वो आप 3 भी कर सकते हैं वो भी आपका compatible होगा अब आप इसको finish कर देता है तो जे यूनिट 4 का जो जा रहे हो आपको यहां देखना यहां लग जाता है जो पहले यहां नहीं देख रहा था अब आपका जे यूनिट 4 जो मैंने हटा दिया था वो आ गया अब हम देखते हैं कि हमारे project label पे क्या-क्या changes हुए हैं अगर अब आप इसको continue करना चाहते हैं तो आप मेरा जे यूनिट इंट्रोडक्शन पार्ट टू इन हिंदी आप देख सकते हैं जहां पर आपको इसका और डेटेल मिलेगा कि actually मैं जे यूनिट फ्रेमवक कैसे work करता है क्या-क्या features उसमें हमें मिलते हैं हम उनको कैसे real-time environment में utilize कर सकते हैं हम अपने software product को जो हमें क्लाइन को डिलीवर करना है उसको quality perspective से और कितना quality को रूफ कर सकते हैं और हम कितने defect free code quality assurance group को और eventually production उसको deploy कर सकते हैं जहां पर client actually में हमारे software और हमारे product को real-time में use करेंगा मैं धन्यबार देना चाहूँगा आप सभी लोह का generalize video को देखा इसके बाद अगर आपको कोई भी demand clarification चाहिए या भी भी आपको कोई setup related problem है या आपको लगता है कि video आपको properly explain नहीं कर रहा है comment section में comment डाल सकते हैं और मेरी जो email id है आप उस पर मेरे reach out कर सकते हैं अब चाहें तो उसको note करने है मेरी जो mail id है वह है मैं इसको यहीं time कर देता हूँ आप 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 आप